जानलेवा कुरोना वाइरस की खौप की चपिट में पूरी दुनिया आ चुकी है अब तक सिर्फ चीन में ही मौत कहां कड़ा 1300 के पार पहुँच गया है पूरी दुनिया में करीब 45 या लोग इस वाइरस की चपिट में आ चुके हैं इसी बीच कोरोना संक्रमीत लोगों के फेपड़े की कुछ एक्सरेइ फोटोज सामने आई हैं दरसल चीन के लंजाओ इस्थिद्य एक स्पताल में कोरोना वाइरस संक्रमीत 33 वर्षी एक मरिज के सीने का एक्सरे लिया गया इसके बाद चौकाने वाली तस्वीरे सामने आई उन्होंने देखा कि सार्च की ही तरह कोरोना वाइरस के भी लक्षन दिखाय दिये जर्नल ओफ रेडियोलोजी के अनुसार दोक्टर द्वारा दिखाई गई एक स्रे रिपोर्ट में हिपडे के नीचले हिस्से में कुछ दाग नजर आए दोक्टर ने इसे ग्राउंड ग्लास ओपसिटी बताया है रेडियोलोजीस्ट ने बताया कि जब उन धपों को जूम करके देखा गया तो वे किसी शीशे के टुपनों की तरह नजर आए ये साबित करते हैं कि वहां कुछ तरल पदार्थ इकठा हो गया है रिपोर्ट में एक चोकाने वाली बात यह भी सामी आई है कि भले ही नीमोनिया और कोरोना वाइरस के लक्षन एक जैसे दिखते हो लेकिन नीमोनिया की तुलना में कोरोना बेहत तेजी से फैलता है और इस पर एंटी बायोटिक भी बे असर साबित हो रहे हैं इसी बीच जर्मनी के रूख यूनिवर्सिटी और क्रिप्स वाल्ड यूनिवर्सिटी के बैग्यानी को ने मिलकर कोरोना बायरस पर एक श्टड़े की है इन्होंने अब तक कोरोना बायरस पर हुए दो दर्जन अध्यानों को भी पढ़ा फिर उन्होंने पता किया कोरोना बायरस को कैसे खत्म कर सकते हैं कैसे उसे मार सकते हैं जर्मनी के बेग्ञानिकों के अधेयन कर्यूसार को जिस तरीके से खत्म किया सकता है उसमें सबसे परमुक है खुद का वचाओ कोरोना वाइरस को दीइंसफेक्टेड की मदद से खत्म में गया सकता है इस अध्यर में बताया गया है कि कोरोना वाइरस 30 डिग्री सेल्सियस या इसे ज़्यादा तापमान में असहज हो जाता है जैसे जिसे तापमान बढ़ता है वाइरस निस्कीरिय होता चला जाता है यानि 30 degrees Celsius तापमान या उससे ज्यादा होने पर प्रोरणा की ताकत कम होने लगती है वाइरस को डिस इंफेक्टेट की मदद से खत्म किया जा सकता है अलकोहल से कोरना वाइरस को एक इमनट में खत्म किया जा सकता है जबकि लीच की मदद से इसे हर 30 सेकंड में खत्म कर सकते हैं जर्मनी के बेग्यानिकों के अनुसार कोरोना वाइरस पाकी फुलू वाइरस की तुल्ना में करीब 4 गुन ज्यादा समय तक जिन्दा रहता है साधरन फुलू के वाइरस से 2 से 3 दिन तक जिन्दा रहते हैं